इस वीडियो में हम लोग एक काफ़ी डिस्ट्रेसिंग प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करेंगे, Oral Lichen Planus और उस Oral Lichen Planus और कैंसर का एसोसिएशन। मतलब कि Oral Lichen Planus के पेशेंट्स में कैंसर होने की क्या संभावना है, किस कंडीशन में बच सकते हैं, मरीज़ क्या कर सकता है, क्या ट्रीटमेंट ऑप्शन है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो जो Oral Lichen Planus है ये एक बहुत ही सामान्य समस्या है और इसके बारे में हमने काफ़ी डिटेल में भी डिस्कस किया था। और पेशेंट जो ओपीडी में हमारे पास रेगुलरली आते हैं तो उनके मन के कोने में हमेशा ये बात का डर होता है कि उनको कैंसर होने की क्या संभावना है, कहीं बाद में चल के कैंसर ना हो जाए। और कुछ मरीज़ तो आकर के बुरी तरह से रोने लगते हैं, उनके मन में ये बात घर कर गई होती है कि उन्हें अब कैंसर हो गया है और उनका बच पाना मुश्किल है। तो इसको सही तरीके से जानना और समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो Oral Lichen Planus है वो एक सामान्य समस्या है, लेकिन जो कैंसर की दिक्कत है वो असामान्य समस्या है। और इसके कैंसर के साथ इसके एसोसिएशन को लेकर के बहुत सारे रिसर्च पेपर और रिसर्च स्टडीज़ उपलब्ध हैं। तो अधिकांश रिसर्च इस बात पर राजी होते हैं कि Oral Lichen Planus में लगभग 0.4 टू 1.5% कैंसर होने का रिस्क होता है। मतलब कि मोटा-मोटा ऐसे समझें कि 100 में से एक मरीज में कैंसर होने का रिस्क होता है। ये मोटा-मोटा इंटरप्रिटेशन है। अब इस फैक्टर को बहुत सारी चीज़ें मॉडिफाई करेंगी, जैसे कि lichen Planus का टाइप। तो lichen Planus का जो रेड टाइप है जिसमें erosive lichen planus and atrophic lichen planus, मतलब जिस lichen Planus में फ्रैंक अल्सर हो, घाव हो और जिसमें एट्रोफी हो, तो ये जो दो lichen Planus है ये बाकी lichen Planus की तुलना में ज़्यादा कैंसर के साथ पाए गए हैं। इसी तरह से lichen Planus यदि टंग पे है, मतलब जीभ पे है, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा रिस्क सामान्य जो बक्कल म्यूकोसा पे lichen Planus पाया जाता है उसकी तुलना में ज़्यादा देखा गया है। इसी तरह से यदि मरीज टोबैको लेता है, स्मोकिंग करता है, अल्कोहल लेता है, तो उस कंडीशन में भी कैंसरस होने की टेंडेंसी बढ़ जाती है। अब यहाँ पर ये एक तरह से बायस का काम करता है, क्योंकि ये जो फैक्टर हैं स्मोकिंग, टोबैको, अल्कोहल, ये इटसेल्फ कैंसर को पैदा कर सकते हैं मुंह में या दूसरे जगह पर। तो कई बार इस चीज़ पर डिबेट होने लगता है कि lichen Planus में कैंसर इनकी वजह से हुआ कि इन्होंने खुद ही कैंसर पैदा कर दिया, मतलब कि विदाउट lichen Planus के इन्वॉल्वमेंट के। तो ये जो फैक्टर्स होते हैं ये आपके lichen Planus को मॉडिफाई कर सकते हैं। इसी तरह से हेपेटाइटिस सी वायरस का इन्फेक्शन जिनमें पाया गया उनमें भी कैंसर की टेंडेंसी पाई गई। कुछ सॉफ्ट स्टडीज़ हैं जिसमें ये सजेशन है कि कैंडिडा का इन्फेक्शन यदि lichen Planus के लीजन पे होता है तो कैंडिडा कुछ कार्सिनोजेनिक फैक्टर को रिलीज करता है जिसकी वजह से कैंसर में बदलने की टेंडेंसी होती है। लेकिन इसके पुख्ता प्रमाण मिसिंग है, स्ट्रॉन्ग एविडेंस अभी भी मिसिंग है। तो जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट रीजन सजेस्ट किए हैं तो वो रीजन मौजूद हों तो कैंसर के इंसिडेंस ज़्यादा है।
और जो दूसरे तरह के lichen Planus है, जैसे रेटिकुलेट टाइप का lichen Planus है, सिंपल वैरायटी का प्लाक टाइप का lichen Planus है, तो उसमें जो रिस्क है और कम हो जाता है कैंसर होने की। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हो गई। अब एक मरीज के तौर पर आप क्या कर सकते हैं? एक मरीज के तौर पर आप रेगुलर डॉक्टर को विजिट करना इस बीमारी में बहुत ज़्यादा अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि डॉक्टर कैंसर के लक्षण को पहचानता है और समय रहते हुए वो बायोप्सी की सलाह दे देता है। बायोप्सी में जिसमें कि स्किन के टुकड़े की जांच करा ली जाती है और कैंसर के डायग्नोसिस को कंफर्म कर ली जाती है, या फिर सस्पिशन है कैंसर तो वो भी दूर की जा सकती है। तो आपके स्तर पे रेगुलर डॉक्टर को विजिट करना, हो सकता है कि डॉक्टर आपकी सेम दवाइयाँ रिपीट कर दे, बार बार वही कुछ दवाइयाँ दे दे जो पहले दिया हो, तो आपको ऐसा लगे कि वही दवाई बार बार दे दे रहा है तो क्या ही मैं उसके पास विजिट करूँ, क्या ही डॉक्टर पर पैसे खर्च करूँ। लेकिन ये ये जो तरीका है इस बीमारी में नहीं सही है। आपको फिर भी विजिट करना है, आपको मुंह कैविटी का एग्जामिनेशन कराना है, जिससे कि डॉक्टर रीअश्योर हो सके कि आपको कैंसरस कोई ग्रोथ नहीं हो रही है। और उससे थोड़ा भी सस्पिशन लगे तो बायोप्सी के नाम पर बिल्कुल भी ना डरें, घबराएं ना, बायोप्सी करवा लें तुरंत। बायोप्सी कराना जल्द से जल्द करा लेना ज़्यादा अच्छा है रैदर देन उसके प्रति नकारात्मक विचार रखने के और डर रखने के। तो बायोप्सी जब भी डॉक्टर आपका सजेस्ट करे तो ज़रूर आप टेस्ट करवा लें। दूसरी चीज़, आपको ओरल हाइजीन अच्छी रखनी है, जो मुंह की सफाई है उसको अच्छी रखनी है, दो बार ब्रश करना है, अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करनी है, टोबैको कंजम्पशन नहीं करना है, सुपारी नहीं खाना है। ये सारी चीज़ें आपको ज़्यादा रिस्क पर बैठा देती हैं, तो आपको इन सारी चीज़ों से बचना होगा। तो ये हो गई आपके पेशेंट के तौर पे। डॉक्टर आपका क्या करेगा कि रिपीटेड एग्जामिनेशन करेगा और इन सारी चीज़ें को देखेगा कि आपके केस में किसी तरह का कोई सस्पिशन है कि नहीं है। तो यदि सस्पिशन होगा तो वो बायोप्सी कराएगा। बायोप्सी में यदि अर्ली कैंसर आता है तो उस केसेस में ईजिली उस निशान को कट करके छोटी सर्जरी के द्वारा आपको कैंसर से मुक्ति पाई जा सकती है। लेकिन यदि आप विलंब करते हैं तो उस कंडीशन में बड़ी सर्जरी की ज़रूरत पड़ सकती है। इसके अलावा कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो एक मरीज़ के तौर पर आपको इस बीमारी में जागरूक होना, चौकन्ना होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है और आप अपने डॉक्टर के रेगुलर फॉलोअप में रहेंगे तो आप इससे बच सकते हैं, इस खतरनाक कॉम्प्लिकेशन से भी। Thank you.